हेलो एवरीवन, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका सानवी ब्लॉग में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ सूजी का रेसिपी शेयर करूंगी, जिसे मैंने बहुत ही झटपट से बनाकर तैयार किया है। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने एक कप यहाँ पर कटोरी से लिया था मैंने, तो एक कटोरी मैंने सूजी लिया है। और यहाँ पर आप कोई भी सूजी ले सकते हैं, मोटा वाला हो या फिर पतला वाला हो, कोई भी सूजी चलेगा। तो देख सकते हैं स्वाद अनुसार हम यहाँ पर नमक ऐड कर लिए हैं। और ये हमारे पास छाछ था तो छाछ से हम इसको घोल रहे हैं। और आपके पास छाछ ना हो तो दही अगर हो तो दही से आप इसे इसको घोल लीजिएगा। बहुत दही से भी बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होता है। तो इसे हमें एक अच्छा सा गाढ़ा बैटर तैयार करना है घोल कर। और अब इसे घोलने में हम यहाँ पर पानी ऐड करेंगे, जितना हमें मतलब थिकनेस इसका चाहिए हमें, तो उसके अकॉर्डिंग हम इसमें पानी डालकर इसका गाढ़ा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया ये हमारा घोल तैयार हो गया था बैटर। तो यहाँ पर कुछ मैंने सब्जियों को चॉप करके रख लिया था, प्याज है, हरा मिर्च है, टमाटर है और बीन्स है। तो इन सबको इसमें हम ऐड कर लेंगे, टमाटर और मिर्ची, मतलब सारे सब्जियों को। अगर आपके पास यहाँ पर गाजर हो या फिर शिमला मिर्च आप खाते हो इसमें, तो आप उस सबको भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और हमारे पास यहाँ पर धनिया नहीं था, हरा धनिया, तो मैंने धनिया इसमें नहीं ऐड किया है। आपके पास धनिया अगर हो तो आप धनिया भी इसमें ऐड करिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो चलिए अब इन सबको हम अच्छे से इसमें घोल लेंगे, मिक्स कर लेंगे। इसमें मैंने नमक डाल दिया है और इसमें मैं कोई भी मसाला इसमें नहीं ऐड करने वाली हूँ, क्योंकि मैं ये बच्चे लोग के लिए बना रही थी लंच बॉक्स में देने के लिए। तो हमारे बच्चे लोग को कोई भी मसाला पसंद नहीं आता है, इसलिए मैं इसमें कुछ भी मसाला नहीं ऐड कर रही हूँ। और आप अगर इस नाश्ते को आप बड़े के लिए बना रहे हैं तो आप यहाँ पर चिल्ली फ्लेक्स, जीरा और चाट मसाला, यहाँ पर जो भी मतलब आपको मसाला पसंद है उसे इसमें ऐड कर सकते हैं। और घोल घोल कर इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। अच्छे से ये सूजी हमारा फूल जाएगा। तो चलिए पाँच मिनट हो गया था, तो देख सकते हैं ये हमारा सूजी अच्छे से फूल गया है। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा ये बेकिंग सोडा ले रही हूँ, तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, जिससे कि ये हमारा जो नाश्ता बनाकर हम तैयार करेंगे अच्छा से फूलेगा, खिल खिल के बनेगा। तो चलिए इसको अच्छे से हम घोल ले रहे हैं। ये देखिए मैंने घोल लिया था। और फ्रेंड्स, अगर आप लोग को हमारा ये रेसिपी अगर थोड़ा सा भी अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक तवा बैठा दिया था और इसमें थोड़ा सा मैंने तेल ग्रीस कर दिया है, ऑयल, और थोड़ा थोड़ा चम्मच के हेल्प से हम मतलब तवा पे जितना आएगा उतना हम डाल लेंगे, चीले के जैसा। छोटा छोटा साइज़ में बना रहे थे क्योंकि मुझे लंच बॉक्स में देना था। और बड़ा भी मैं बनाऊंगी, लेकिन अभी इसे पहले पहले एक बार में मैं छोटा छोटा बना कर निकाल ले रही हूँ, फिर मैं बड़ा भी बनाऊंगी।
तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने छोटा छोटा यहाँ पर छः डाल दिया है, छः आ गया है तवे पे। और यहाँ पर गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, नहीं तो हाई रखने से हमारा नाश्ता जल भी सकता है, चिपक भी सकता है। तो ये देखिए, थोड़ा सा मैं इसके ऊपर से भी ऑयल डाल दे रही थी, क्योंकि इसे पलटने समय हमें मतलब चिपकेगा नहीं है हमारा नाश्ता पलटते समय। तो चलिए अब इसको हम पलट लेते हैं सारे नाश्ते को। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। इस तरह से आप लोग भी बना सकते हैं, बच्चे लोग को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं या फिर खुद भी खा सकते हैं, शाम के नाश्ते में हो या फिर सुबह के भी नाश्ते में बना कर इसे खा सकते हैं आप सभी। तो ये देखिए मैंने सारे नाश्ते को पलट लिया था और इसे उलटते पुलटते ही हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। और थोड़ा मुझे इसको क्रिस्पी करना था, इसको थोड़ा ज़्यादा क्रिस्पी करना था क्योंकि लंच बॉक्स में पैक करके रखने से मतलब थोड़ा सा सॉफ्ट टाइप का हो जाता है, इसलिए थोड़ा सा इसको ज़्यादा हम सेक लेंगे। देखिए कितना बढ़िया सीख चुका है हमारा ये नाश्ता। तो चलिए अब इन सबको हम निकाल लेते हैं। कितना बढ़िया देख सकते हैं हो गया था, तो इसको एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं। तो ये हमारा निकल चुका है सारा नाश्ता और मैं इसी तवे पे एक और बनाकर दिखाती हूँ आप सबको। तो इसको मैं बड़ा साइज़ में बना रही थी, थोड़ा सा मैं डिज़ाइन चेंज करके बनाती हूँ क्योंकि बच्चे लोग को देखने से अच्छा दिखता है, डिज़ाइन वाला दिखेगा तो उन लोग को खाने में भी अच्छा लगता है। तो ये देखिए मैंने इसको चौकोर में बना दिया है। तो ऐसे ही करके इसे भी कुछ देर हम पकने देंगे एक मिनट के लिए, और तब तक हम इधर बच्चे लोग के लिए नाश्ता लगा लेंगे। तो इधर देख सकते हैं ये इधर छोटा सा कटोरी था, इसमें मैंने सॉस निकाल लिया है और लंच बॉक्स में इस चीले को डाल दिया है। इधर देख सकते हैं सलोनी भी आ चुकी थी और फूल उठाकर खेल रही थी। ये नाश्ता हमारा तैयार हो गया बच्चे लोग को, तो मैंने इस सलोनी के हाथ से भिजवा दिया। और ये देखिए ये हमारा चीला जो था तो अच्छे से ड्राई हो गया था ऊपर का, तब इसको हम पलट लेते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, आप लोग इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए ये हो गया था, तो इसको भी मैंने निकाल लिया है। और इधर देख सकते हैं चाय के साथ ही हम निकाल लिए अपने को खाने के लिए। तो अगर आप लोग को हमारा ये रेसिपी अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।